Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friends, in this video I am going to show you all my August plant shopping haul. तो फ्रेंड्स, अभी रिसेंट में मैं नर्सरी गई थी तो मैंने कुछ प्लांट्स की शॉपिंग की है। इसके साथ साथ मैंने कुछ Fertilizers की भी शॉपिंग की है। तो मैंने इनका कितना प्राइस पे किया और इन प्लांट्स के क्या नाम है, तो ये सारा मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में share करूंगी, तो इसलिए आप लोग प्लीज़ एंड तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हो आप, मैं जस्ट ऊपर से दिखा देती हूँ कि मैंने ये सारे प्लांट्स की शॉपिंग की है। अब मैं वन बाय वन करके मैं आप लोगों के साथ सारे ही प्लांट्स को share करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला फ्रेंड्स, ये जो आप प्लांट देख रहे हो, बहुत ही खूबसूरत सा ये हाइब्रिड Hibiscus का है और आप देखिए कलर कितना ब्यूटीफुल सा देखने में लग रहा है और फ्रेंड्स काफ़ी हेल्दी सा ये प्लांट है, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। और ये ऐसे फोर इंचेस के पॉट में लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स, इसका प्राइस उन्होंने हंड्रेड ट्वेंटी बताया था, लेकिन बार्गेनिंग करने के बाद ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा। ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स, काफ़ी हेल्दी सा ये प्लांट है। और इसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट मैंने बाय किया है ये है फ्रेंड इंग्लिश रोज़ का प्लांट और ये बटन रोज़ है। और फ्रेंड्स बहुत ही ब्यूटीफुल इसका भी शेड लग रहा था। और फ्रेंड्स थोड़ी सी सरप्राइज़ की बात ये है कि मैंने जितने भी प्लांट शॉपिंग की है वो आपकी ऑलमोस्ट पिंक ही कलर के हैं। और फ्रेंड्स ये देखिए, ये फोर इंचेस कैसे पॉट में लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स इसका प्राइस सेवेंटी रुपीज़ पड़ा। और आप देख सकते हो ये भी पिंक का थोड़ा सा अलग सा शेड है। और फ्रेंड्स बटन रोज़ वैसे भी देखने में खूबसूरत से लगते हैं। और नेक्स्ट फ्रेंड मैंने एक ये बेबी पिंक कलर के दो Hibiscus की फ्रेंड्स मैंने शॉपिंग की है, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से ये वाइट वाला मेरे पास था लेकिन ये जो पिंक वाला ये नहीं था, तो फ्रेंड्स इसलिए मैंने इसको बाय कर लिया। तो मैंने दो प्लांट्स बाय किए जो कि सेवेंटी रुपीज़ ईच पड़े। और ये ऐसे बड़े से पॉली बैग में भी लगे हुए हैं, काफ़ी स्टैब्लिश प्लांट हैं, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। और ब्लूमिंग भी बहुत अच्छे तरीके से हो रही है, ये देखिए फ्रेंड्स। इसका कलर जो है वो बहुत ही प्यारा सा लगता है, क्योंकि ये बंचेस में, ये वाला जो Hibiscus है ये बंचेस में ब्लूमिंग करता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये प्लांट देखने में लगता है। और फ्रेंड्स मैंने आपकी Hibiscus की थोड़ी ज़्यादा ही शॉपिंग कर ली। और ये देखिए ये भी ऐसे पॉली बैग में लगा हुआ है। और इसके बाद फ्रेंड्स जो मैंने बाय किया है वो भी Hibiscus का ही प्लांट है, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ऑल्दो इसकी कली जो है वो खिली नहीं है, ये येलो कलर का Hibiscus का प्लांट है। और इसका जो फ्लावर उन्होंने बताया है थोड़ा बड़ा साइज़ में इसका फ्लावर खिलेगा। और ये भी फ्रेंड्स सेवेंटी रुपीज़ का पड़ा और काफ़ी बड़े से पॉली बैग में भी लगा हुआ है, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। और ये जो साइज़ होगा ना, इसका साइज़ उन्होंने बोला कि बड़ा साइज़ आएगा। जो अभी आपने अर्लियर वन देखा है वो तो थोड़े छोटे छोटे हैं, इसका साइज़ जो होगा वो बड़ा होगा। और ये डार्क येलो कलर का इसका फ्लावर निकलेगा।
और फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे और इस्टेब्लिश प्लांट थे। इसके बाद फ्रेंड्स मैंने नेक्स्ट जो प्लांट बाय किया है ये है ब्लीडिंग हार्ट का प्लांट। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये प्लांट मेरे पास नहीं था और काफ़ी समय से मैं सोच रही थी इस प्लांट को बाय करना और इस बार मुझे फाइनली ये नर्सरी पे मिल गया। आप देख सकते हो इसमें भी फ्लावरिंग होना अब स्टार्ट हो गई है और काफ़ी हेल्दी सा ये प्लांट है और बहुत ब्यूटीफुल सा लग रहा था। और फ्रेंड्स ये फोर इंचेस के पॉट में लगा हुआ है तो ये मुझे एट्टी रुपीज़ का पड़ा। आप देख सकते हो कितना हेल्दी सा ये प्लांट है। और ब्लीडिंग हार्ट वैसे भी देखने में बहुत ही खूबसूरत एक फ्लावरिंग प्लांट होता है, क्योंकि इनका जो फ्लावर जो होता है वो बहुत ही यूनिक और काफ़ी ब्यूटीफुल देखने में भी लगता है। ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स, ये देखिए इसका फ्लावर बहुत ही ब्यूटीफुल सा लग रहा है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट मैंने फिर ये डार्क पिंक कलर के दो Hibiscus के प्लांट को बाय किया है और फ्रेंड्स काफ़ी हेल्दी सा ये भी प्लांट है, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। और ये भी काफ़ी बड़े से पॉली बैग में लगा हुआ है। स्टैब्लिश प्लांट्स थे फ्रेंड्स उनके पास, तो मैंने Hibiscus, क्योंकि फ्रेंड साल भर ही ऑन ऑफ करके फ्लावरिंग करता है। और ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स काफ़ी बड़े से पॉली बैग में लगा हुआ है, तो ये भी मुझे सेवेंटी रुपीज़ ईच पड़ा। ये देखिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको ऐसे प्लांट की तलाश है जो कि साल भर ही ऑन ऑफ करके फ्लावरिंग करे तो आप Hibiscus को तो ज़रूर इंक्लूड करिएगा। और आप देखिए कितना ब्यूटीफुल सा इसका फ्लावर लग रहा है और ये भी बंचेस में ब्लूमिंग करता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, आप जहाँ कहीं पे भी इसको लगाओगे, वेदर आप ज़मीन पे लगाते हो या फिर आप पॉट में लगाते हो, तो बहुत ही ब्यूटीफुल ये एक फ्लावरिंग प्लांट होता है। और स्पेशली समर्स में तो बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग करता है। और ये भी देख सकते हो आप फ्रेंड्स काफ़ी बड़े से पॉली बैग में लगा हुआ है। और ये सारे ही प्लांट्स काफ़ी स्टैब्लिश थे, तो फ्रेंड्स इसी वजह से मैंने इनको तुरंत बाय कर लिया। और Hibiscus मैं इस बार चाह भी रही थी कि थोड़ा ज़्यादा मैं अपने लॉन में ऐड करूं। वैसे भी मेरे पास Hibiscus है, लेकिन जो मुझे नए कलर मिलते हैं तो मुझे पसंद है फ्रेंड्स उनको ऐड करना। इसके बाद फ्रेंड्स मैंने ये Bone Meal लिया है जो कि एक किलो का पैक है, जो कि मुझे फिफ्टी रुपीज़ का पड़ा। क्योंकि फ्रेंड Bone Meal वैसे भी अडेनियम वगैरह में डालने के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है और अदर प्लांट्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ये इम्पोर्टेंस है इसकी। और इसके बाद फ्रेंड्स एज़ यूजुअल मैंने Neem Khali का एक किलो का पैक लिया है जो कि मुझे फिफ्टी रुपीज़ का पड़ा, जो कि मैं जब भी पॉटिंग मिक्सचर बनाती हूँ तो हमेशा Neem Khali को तो ज़रूर ऐड करती हूँ। फ्रेंड्स आप लोग भी जब भी पॉटिंग मिक्सचर बनाइए तो Neem Khali को ज़रूर ऐड करिए। इसके साथ साथ फ्रेंड Bone Meal को भी आप ज़रूर अपने प्लांट्स में डालिए, क्योंकि एक ये स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र है और बहुत ही अच्छा कंटेंट इसमें सभी चीज़ों का पाया जाता है। न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो बहुत अच्छी क्वांटिटी में आपके प्लांट को मिल जाएगा अगर आप इसको डालोगे, स्पेशली अडेनियम के लिए तो बहुत ही अच्छा है। तो फ्रेंड्स ये मेरा छोटा सा August plant shopping haul था। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इन प्लांट्स में से कौन से प्लांट सबसे ज़्यादा पसंद आए। और फ्रेंड्स अपने सजेशंस भी आप दे सकते हो कि अगर आप चाहते हो मैं किसी प्लांट की शॉपिंग करूँ तो वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं कोशिश करूँगी उन प्लांट्स को बाय करने की। तो फ्रेंड्स ये था, I think आप लोग को ज़रूर पसंद आया होगा। और रेट्स का भी फ्रेंड्स आप बताइएगा कि आपको कैसा लगा या आपके उधर इनके रेट्स किस तरीके के होते हैं। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.